You are welcome AtoZ study point. सभी प्रतियोगी छात्रों के लिए महत्वपूर्ण गणित का हिसाब। आओ सीखें दशमलव का जोड़।
नमस्कार बच्चों, आप सबका स्वागत है आपका प्यारा channel AtoZ study point पर। जिस तरह से आप जानते हैं कि आपके लिए हम प्रत्येक दिन नए नए टॉपिक लेकर आपके साथ आते हैं और आपकी सेवा में लगे रहते हैं। तो आज का टॉपिक क्या है आप देखेंगे। आज का सवाल है डेसिमल। डेसिमल से ही सवाल और डेसिमल से ही जवाब किस तरह से करेंगे, किस तरह से जोड़ करेंगे, आज हम जोड़ बताएंगे आपको। ध्यान रहे कि कोई भी संख्या जब दशमलव में रहता है तो उसको जोड़ते हैं, तो कैसे जोड़ते हैं, तो गलती बराबर होती रहती है। तो आज वो गलती आपका नहीं होगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑन कर लें और मेरे क्लास में आके जुड़ें और स्टडी को जारी रखिए। चलिए क्लास को शुरू करते हैं। देखते हैं बच्चों, आपका यह क्या लिखा है, डेसिमल। डेसिमल को हिंदी में क्या पढ़ते हैं, दशमलव पढ़ते हैं। और दशमलव को हम अंग्रेजी में क्या पढ़ते हैं, डेसिमल कहते हैं। याद रखिएगा डेसिमल। तो दशमलव और डेसिमल हिंदी और इंग्लिश आपको दोनों की जानकारी रखना चाहिए कि परीक्षा में पूछ दिया जाएगा कि डेसिमल चेंज कीजिए तो चेंज कैसे करेंगे, डेसिमल के बारे में जानेंगे नहीं। तो आज हम उसी का टॉपिक लेकर आए हैं, आइए देखते हैं, सीखेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक अवश्य करेंगे। चलिए पहले क्लास को देखिए, पहले क्लास को आप देखिए, समझिए। अगर आपको अच्छी तरह समझ में आवे तो अंत में सब्सक्राइब कीजिएगा, पहले सब्सक्राइब नहीं कीजिएगा, क्योंकि क्लास को जब तक आप देखेंगे नहीं, समझेंगे नहीं, तो आपको सब्सक्राइब करने से क्या फ़ायदा है। इसलिए हमारे चैनल का मुख्य उद्देश्य है कि आप सीखें, समझें, उसके बाद मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए क्लास को शुरू करते हैं। यह क्वेश्चन आपका दिया है, देख सकते हैं कि दो दशमलव जीरो दो, उसके बाद तीन सौ दो, उसके बाद है एक दशमलव जीरो दो, उसके बाद है, चलिए इतना सा ही हम बनाते हैं, पहले छोटी संख्या से लेते हैं। आपका संख्या क्या है, दो दशमलव जीरो दो और तीन सौ दो, ये दो संख्या आपके पास है, तो इसको जोड़ेंगे कैसे, ये तो हमको समझ में नहीं आ रहा है, कैसे जोड़ेंगे। तो आइए इसको जोड़ने के लिए हम देखते हैं। एक बच्चा है राम और एक बच्चा है सीता, ये दो बच्चा है आपके पास, देख रहे हैं ये दो बच्चे हैं और ये दोनों बच्चे क्या कर रहे हैं, बहुत ही अच्छे ढंग से ये पढ़ाई कर रहे हैं। तो दोनों बच्चे जब अच्छी ढंग से पढ़ाई कर रहे हैं तो दोनों का रिजल्ट क्या आएगा, चलिए देखते हैं। ये सीता जो है ये बनाई, कैसे बनाई है, ये देखिए, ये बना दिया आपका दो, उसके बाद बना दिया ये जीरो दो, उसके बाद ये इस तरह बना दिया, ठीक है। अब ये लिखा, अब लिखने के बाद क्या की बच्ची, दो और दो को जोड़ दिया चार, जीरो का जीरो और तीन और दो पाँच, ये कहा इस तरह से हम बना दिए।
तो इसने इस तरह बना दिया। अब देखते हैं राम जी क्या बनाए। जो कहता है ना राम जी की निकली सवारी, कहता है ना, तो वही राम जी देखिए क्या बना दिया। यहाँ देखिए, यहाँ आपको बना दिया, क्या बनाया है, जीरो दो दशमलव जीरो दो, उसके बाद है तीन सौ दो। तो इसने क्या बना दिया, यहाँ पर ट्रिक लगा दिया, ट्रिक नहीं है, ये बिंदु को लगाया और इस बिंदु को इसने यहाँ पर लिखता है और लिखने के बाद क्या कहते हैं, यहाँ संख्या से इसको उल्टा चलता है। ये लिख दिया, ये लिख दिया, अब ये लिख दिया। अब इधर ये क्या करता है, ये दो जीरो बैठा देता है। ये राम बना रहा है, किस तरह से बनाएंगे। तो ये कहता है क्या, देखिए यह लिखा दो, फिर यह जीरो का जीरो, फिर कहता है ये दो और दो चार, ये जीरो, ये हो गया तीन सौ चार। तो राम का रिजल्ट आपका आया तीन सौ चार दशमलव जीरो दो। अब आप बताइए, ये दोनों बच्चे हैं, दोनों विद्यालय में पढ़ रहे हैं और यही सवाल आपको दे दिया और उसने पाँच सौ चार, ये पाँच दशमलव जीरो चार और इसने तीन जीरो चार दशमलव जीरो दो यानी तीन सौ चार दशमलव जीरो दो। तो ये दो बच्चे ने इस तरह का रिजल्ट को बनाया। तो अब आप बताएंगे कि सही कौन सा टेक्निक हुआ, किसको जानकारी अधिक है, किसको जानकारी कम है। तो इसी क्लास को आज हम शुरू करते हैं। चलिए बेसिक से सीखते हैं। तो देखिए आप मेरे साथ बने रहिए। तो इसी को जब आप देखें इस तरह से बनाया तो आखिर गलती कहाँ होता है, इस चीज़ को तो समझते नहीं ना। आइए उसी के बारे में हम धीरे धीरे से आपको नीचे से ऊपर की ओर लेकर चलते हैं। चलिए क्लास को शुरू कर रहे हैं, अब देखते रहिए और अपना प्रैक्टिस को जारी रखिए। आपका संख्या है, अब देखिए ये संख्या है चौबीस, पच्चीस और बारह। तो इसको आप कैसे जोड़ते हैं, तो आप जोड़ते हैं चौबीस, पच्चीस और बारह। इसको आप जोड़े इस तरह का जोड़े, पाँच चार नौ दो ग्यारह का एक बच गया एक, दो दो चार एक पाँच चार एक हो गया, कितना हो गया आपका छः हो गया। इस तरह से बनाते हैं ना, ठीक है। आइए फिर देखते हैं। उसके बाद क्वेश्चन आपका क्या दिया है, अब देखिए एक दशमलव दो, फिर क्वेश्चन आपका आया दो। अब ये दो ही अंक है, एक दशमलव दो और एक अंक दो। तो आप बात को समझिए, यदि एक दशमलव दो है तो इसको क्या कहते हैं, ये होगा एक रुपया बीस पैसा आपका ये हो गया। इस बात को समझिएगा, यदि दशमलव के बाद कोई एक अंक रहे तो उसको एक रुपया बीस पैसा इसको हम पढ़ेंगे। और यहाँ ओनली दो ही है, टू है, इसको क्या पढ़ेंगे, ये ओनली इसको दो रुपया ही पढ़ेंगे। इस बात को याद रखिए, जब भी आपको दशमलव में इस तरह से डिजिट को लिखा जाए तो हम पैसे पर आते हैं और पैसे पर ही उसको समस्या का समाधान करते हैं। किस तरह से होता है देखिए उसको। तो ये आपका क्वेश्चन क्या है, देखें, समझिए, समझना है। यहाँ पर दिया एक दशमलव दो, तो क्या लिखेंगे, एक दशमलव दो और जीरो को लगा दीजिएगा। याद रखिएगा दशमलव के बाद दो अंक रहता है, इस बात को याद रखिएगा। दशमलव देने के बाद दो अंक नेसेसरी है, वो रहेगा ही।
उसके बाद यहाँ दो है तो क्या लिखेंगे इसको, अब देखिए दो है तो यहाँ लिखना है आपको दो, और उसके बाद कुछ अंक नहीं है तो जीरो लगा दीजिए, दशमलव के बाद दो जीरो लगाना ही है, इस बात को याद रखिएगा। उसके बाद इसको जोड़ते हैं, कितना हो गया जीरो, उसके बाद हो गया दो, उसके बाद दो एक तीन, यानी हो गया कितना तीन रुपया बीस पैसा आपका हो गया। एक रुपया बीस पैसा और ये दो रुपया हुआ तो कितना होगा, दोनों को जोड़ दिए तो तीन रुपया बीस पैसा है। इस तरह से आपको जोड़ करके पूरा करना है, सीखना है। आइए देखते हैं दूसरा क्वेश्चन क्या दिया है, किस तरह से बनाएंगे समझिए। समझने के लिए ये video सोचे कि आपको थोड़ा सा शेयर किया जाए। तो ये देखिए उसके बाद क्वेश्चन क्या आ गया, दूसरा नंबर क्वेश्चन है बाईस दशमलव पाँच, उसके बाद है बाईस दशमलव जीरो पाँच, इसको जोड़ना है। अब देखिए क्वेश्चन यहाँ पर लफड़ा आ गया ना, बाईस दशमलव पाँच और बाईस दशमलव जीरो पाँच, इसको जोड़ना है तो कैसे जोड़िएगा, अब देखिए ना कैसे जोड़ेंगे। आप प्रैक्टिस कीजिए कि आपका जोड़ कितना आता है, क्या हम जो बनाएंगे उससे भी आपका मैच करता है क्या। आइए इसको अच्छी तरह से देखेंगे। आइए देखते हैं क्या है। लिखेंगे बाईस दशमलव पाँच का मतलब हुआ, हम अभी बताए आपको कि दशमलव के बाद दो अंक को लिखना अनिवार्य है, ये नेसेसरी होता है। तो बाईस दशमलव पाँच जीरो लगाएंगे तो कितना हो गया, बाईस रुपया पचास पैसा हो गया। इस बात को याद है आपको, ठीक है। ये देखिए ये बाईस रुपया, ये बिंदा को कहते हैं रुपया, और ये आपको दो अंक चाहिए तो ये कितना हो गया पचास, तो बाईस रुपया पचास पैसा आपका हो गया। आइए उसके बाद देखते हैं क्या लिखा है। ये दशमलव जो यहाँ पर दिया है तो ये दशमलव के सीधा में दशमलव को आपको लगा दीजिएगा। अब यहाँ बाईस है तो यहाँ बाईस लिख दीजिए, उसका जीरो पाँच है तो यहाँ जीरो पाँच लगा दीजिए आप। इस तरह से जब अब लिखेंगे उसका जोड़ते चलिए, यहाँ कितना हो गया आपका पाँच, ये कितना हो गया पाँच, ये हो गया आपका दशमलव, ये हो गया दो और दो चार, ये हो गया दो और दो चार, कितना हो गया चौवालीस रुपया पचपन पैसा हो गया। इस तरह से इसको बनाया जाता है। आइए दूसरा क्वेश्चन से हम प्रैक्टिस करते हैं, प्रैक्टिस को जारी रखते हैं और आप भी अपना प्रैक्टिस कीजिए, सीखिए। ये नवोदय परीक्षा हो चाहे किसी प्रकार की परीक्षा हो, सबके लिए इम्पोर्टेंट है, इसलिए आप अपना प्रैक्टिस को जारी रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है एक सौ बारह, उसके बाद है एक सौ बारह दशमलव जीरो दो, ये क्वेश्चन आपका है और ये दोनों को जोड़ना है। तो कैसे जोड़ेंगे, देखिए एक सौ बारह है और एक सौ बारह दशमलव जीरो दो है, कैसे जोड़ेंगे ये समझ में नहीं आ रहा है। देखिए यहाँ ओनली एक सौ बारह है, क्या लिखेंगे एक सौ बारह लिख दिए और उसके बाद दशमलव नहीं है, जबकि यहाँ दशमलव है ना, तो दशमलव जब है तो दशमलव भी तो हमको लगाना होगा ना।
यहाँ दशमलव दीजिए, उसके बाद दो अंक दे दीजिए। जब यहाँ पर देखेंगे 112 आपका है और 112 में कोई अंक नहीं है तो उसको जीरो जीरो ही लगा के उसको इक्वल किया जाता है, बराबर किया जाता है। इस बात को समझना है, क्योंकि ये राउंड फिगर में है तो पूरा का पूरा आपका ये जीरो जीरो लगेगा ही। उसके बाद देखते हैं यहाँ एक सौ बारह दशमलव जीरो दो है, तो ये दशमलव जो है सर्वप्रथम दशमलव की जगह दशमलव का यूज कीजिए। क्या बताया आपको याद है? यहाँ दशमलव नहीं है तो मैंने दशमलव को यहाँ बैठा दिया, इक्वल कर दिया। तो ये संख्या देखिए दो अंक, यहाँ दो अंक और एक तीन, कितना तीन और दो पाँच अंक हो गया। तो यहाँ देखिए एक दो तीन अंक है, तो इसको कैसे बनाएंगे, तो हमें इसको तीन और दो पाँच अंक बना दिए। तो अब ये संख्या पाँच अंक और ये भी पाँच अंक, दोनों तो बराबर हो गया ना। अब देखिए कहानी शुरू होता है, क्या करेंगे देखिए इसको दशमलव है, यहाँ दशमलव लिखे, दशमलव का दो अंक है, जीरो और दो है, तो यहाँ लिखिए जीरो, ये लिखिए दो, और उसके बाद क्या करेंगे यहाँ से लिखिए दो, फिर यहाँ एक है तो यहाँ लिखिए एक, फिर यहाँ एक है तो यहाँ लिखिए एक। अब क्या करेंगे इसको, इसको जोड़ना है ना, तो जोड़ दीजिए इसको। क्या लिखेंगे दो जीरो, फिर यहाँ दो और दो चार, एक और एक दो, फिर ये हो गया एक और एक दो, कितना हो गया दो सौ चौबीस रुपया दो पैसा हुआ। यानी जब हम जोड़े तो दो सौ चौबीस रुपया दो पैसा हुआ। इस तरह से आपको जोड़ना चाहिए, इस तरह आपको सीखना चाहिए। क्या video आपको अच्छा लग रहा है? तो यही क्लास चलेगा अभी, और ये क्लास अभी इसी बेसिक पर आज हम जोड़ के बारे में बताएंगे, और कल का क्लास फिर होगा घटाव के बारे में बताएंगे, और फिर उसका नेक्स्ट क्लास होगा गुना के बारे में बताएंगे। ये दशमलव से ही आज का क्लास चलेगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन किस तरह से लिखा जाए और नेक्स्ट क्वेश्चन किस तरह से बनाया जाता है, उसको अच्छी तरह से देखें, समझें और सीखें। देख रहे हैं आपका क्वेश्चन क्या है, दो दशमलव जीरो दो प्लस थ्री दशमलव टू टू प्लस एक दशमलव दो प्लस दो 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 प्लस पाँच दो है। यानी इसको दो सौ बाईस दशमलव पचास पढ़ते हैं, एक दशमलव दो पढ़ते हैं, तीन दशमलव बाईस पढ़ते हैं, नहीं तीन दशमलव दो दो, यानी दशमलव के बाद एक एक अंक को पढ़ा जाता है। इस बात को याद रखिएगा। यहाँ क्या है दो दशमलव जीरो दो, यानी टू दशमलव डेसिमल इसको पढ़ता है, डेसिमल जीरो टू। ये आपको कह रहा है जोड़ने के लिए, तो इसको कैसे जोड़ेंगे, आइए इसको सर्वप्रथम दशमलव को देखते चलिए। दशमलव सब में है, इस तरह यदि हिसाब रहे तो सब में देखना है कि दशमलव पहले है कि नहीं है। अगर इस तरह नंबर में, इस तरह शब्द में, अंक में यदि दशमलव नहीं रहे तो आपको दशमलव को लगा दीजिएगा, उसके बाद आपका हिसाब बनेगा।
नहीं तो हिसाब आपका गलत हो जाएगा। आइए इसको बनाते हैं, किस तरह से बनेगा। देखिए हम लिखा है दो दशमलव जीरो दो, उसके बाद है यहाँ दशमलव है ना, यहाँ दशमलव लगा दीजिए, फिर यहाँ तीन है तीन लगा दीजिए, दो दो है दो दो लगा दीजिए, फिर जोड़ है एक दशमलव दो है तो यहाँ एक दशमलव दो, एक दशमलव दो है तो यहीं पर लिखेंगे, इधर नहीं लिखेंगे नहीं तो गलती हो जाएगा, क्योंकि दशमलव के बाद दो अंक लिखा जाता है, तो यहाँ आपका जीरो आ जाएगा। फिर यहाँ क्या है दो सौ बाईस है, दशमलव पचास है, तो यहाँ दशमलव, यहाँ पाँच, यहाँ जीरो लिखेंगे, यहाँ दो सौ बाईस है तो दो सौ बाईस को यहाँ लिख दीजिए। और उसके बाद हमको जोड़ना है, क्या कर रहे हैं, जोड़ रहे हैं, याद रखिएगा। दो और दो कितना हो गया चार, यहाँ पर चार लिखिए, दो और दो चार और पाँच कितना हो गया आपका नौ हो गया। फिर क्या करेंगे, दो तीन पाँच, पाँच एक छः, छः और दो कितना हो गया आठ, फिर यहाँ हो गया दो, फिर यहाँ हो गया दो, दो सौ अट्ठाईस दशमलव नौ चार आपका आंसर हो गया। यानी इसको हम जोड़े तो दो दस दो सौ अट्ठाईस दशमलव नौ चार इसका आंसर हो गया। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है। अब देखते हैं यहाँ क्वेश्चन आपका क्या है, दो दशमलव जीरो दो प्लस तीन दशमलव टू टू प्लस एक दशमलव दो। तो इसको कैसे जोड़ेंगे, आप जोड़ के कमेंट में जल्दी से जवाब दीजिए, इसका आंसर क्या होगा। तो ये देखिए आप मिलाइए, यहाँ लिखेंगे दो दशमलव जीरो दो, उसमें देखिए दशमलव का दो अंक है ना, तो दशमलव के बाद दो अंक पहले लिखना ही होगा आपको। उसके बाद तीन है ना, यहाँ तीन लिख दीजिए। फिर यहाँ दशमलव है, सर्वप्रथम दशमलव को लिखना है, यहाँ दशमलव लिखिए। फिर यहाँ दो है तो यहाँ दो लिखिए। उसके बाद एक ही अंक है दशमलव के बाद, तो एक अंक आपको लगाना होगा। यहाँ एक है तो एक लिख दीजिए। अब इसको क्या करना है, आपको जोड़ देना है। जोड़िए, कैसे जोड़ेगा, तो दो और दो कितना हो गया चार, दो और दो कितना हो गया चार, दशमलव दे दिए। तीन और दो पाँच, पाँच और एक कितना हो गया छः हो गया। यहाँ पर लिखेंगे, क्या लिखेंगे, छः हो गया आपका। तो क्या हो गया छः दशमलव चार चार, यही आपका आंसर हो गया। उम्मीद है आपको अब तो कोई कंफ्यूज नहीं है कि दशमलव का जोड़ किस तरह बनाया जाता है। क्या और प्रैक्टिस किया जाए, जल्दी से बताइए, प्रैक्टिस कीजिएगा, प्रैक्टिस करना है, बोलिए ना, प्रैक्टिस करना है ना। ठीक है, आइए एक तो और हिसाब बता देते हैं। देखिए किस तरह से बनाया जाएगा हिसाब को। चलिए बहुत जल्दी से देखिए, छः नंबर क्वेश्चन आपका आ गया है। अब देखिए क्या करना है, दो सौ दो दशमलव दस इसको जोड़ेंगे तीन सौ तेईस प्लस दो दशमलव दो, इसको जोड़ना है। तो अब देखिए इसको जोड़ेंगे कैसे, तो यहाँ लिखिए दो सौ दो दशमलव दस हो गया। अब यहाँ देखिए ये संख्या में आपका दशमलव के बाद कुछ नहीं है ना, दशमलव लगाया है। अब तो ये कंफ्यूज कर दिया ना, तो कंफ्यूज नहीं करना है ना। तो यहाँ क्या करेंगे, इसको बनाने के लिए क्या करेंगे, तीन सौ तेईस दशमलव जीरो जीरो लगा देंगे इसको। इस तरह से बनाना है, क्योंकि ये पूरा राउंड फिगर में है तो राउंड फिगर को जब तक जीरो नहीं लगाएंगे तो ये राउंड फिगर में नहीं आता है। आइए उसके बाद देखते हैं, यहाँ दशमलव है तो दशमलव लगा दीजिए, यहाँ जीरो है लगा दीजिए, यहाँ तीन लगा दीजिए, यहाँ दो लगा दीजिए, यहाँ तीन लगा दीजिए। अब यहाँ दशमलव है तो दशमलव लगाइए, दो है दो लगा दीजिए, अब कुछ नहीं है तो यहाँ जीरो लगा दीजिए। अब क्या करेंगे, दो है तो यहाँ दो लिख दीजिए और इसको अब हमको जोड़ना है, तो इस तरह जोड़ेंगे कैसे, जीरो जीरो हो गया, ये हीरो बन गया, दो और एक कितना हो गया तीन, या दशमलव दशमलव है दशमलव, यानी इस सीधा में दशमलव को ही बैठाना है, इस बात को याद रखिएगा। दो तीन पाँच, पाँच और दो सात, दो का दो, तीन और दो पाँच, इस तरह से दशमलव का जोड़ बनाया जाता है। video अगर अच्छा लग रहा है तो लाइक अवश्य करेंगे। आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो अभी सब्सक्राइब करें। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है। देखिए बच्चों, आपका क्वेश्चन सात नंबर क्या है, दो सौ दो दशमलव नौ नौ प्लस एक दशमलव दो। अब इसको हम कैसे जोड़ेंगे, जोड़िए। ये बहुत ही अच्छा ये टॉपिक है और ये पार्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जब आप गणित बनाते हैं तो आपको दशमलव का जोड़ दे देता है, दशमलव का गुणा दे देता है, दशमलव का भाग दे देता है। ये class 6 में है, class 7 में है, हर एक क्लास में ये टॉपिक रहता है। तो आप सीखना चाहिए, आप सीखेंगे तभी तो बना पाएंगे ना। तो आइए इसको सॉल्व करते हैं किस तरह से बना जाएगा। यहाँ पर देखिए, यहाँ दशमलव भी है, यहाँ भी दशमलव है। अब हमको क्या करना, दशमलव का यहाँ दो अंक है ना, या दशमलव के बाद एक अंक है, तो एक अंक इसको यहाँ और बढ़ा दीजिए, ये बराबर हो जाएगा। यानी दशमलव के बाद दो अंक आपको रखना ही है, ये नियम है इसका। आप क्या करेंगे, लिखिए दो सौ दो दशमलव नौ नौ हो गया और प्लस करेंगे कितना, एक दशमलव। देखिए दशमलव है तो दशमलव के सीधा में दशमलव आपको देना ही है। अब यहाँ क्या है, दो जीरो, क्योंकि यहाँ देखिए हम जीरो लगाने का मतलब है दशमलव के बाद एक ही अंक है, तो एक अंक और हमको बैठा देना है, क्योंकि हमको ये बराबर हमको चाहिए, याद रखिएगा। अब क्या करेंगे, इसको आप जोड़ देते हैं। कैसे जोड़ते हैं, नौ हो गया आपका, उसके बाद नौ दो कितना हो गया, ग्यारह हो गया, ग्यारह का एक बच गया हाथ में एक, अब दो और एक तीन, तीन और एक कितना हो गया, चार हो गया, चार लिख दिए। अब क्या करेंगे, जीरो का जीरो लिख दीजिए, दो का दो लिख दीजिए, यही आपका आंसर हो गया। उम्मीद है आपको अच्छी तरह समझ में आ रहा होगा। video अगर अच्छा लग रहा है तो लाइक करते चलिए। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है। बच्चों स्क्रीन पर आप देख रहे हैं क्वेश्चन आपका दिए हुए हैं, आप देखिए क्या दिए हैं।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये आपका दशमलव का जोड़ है और इसे आप घर में प्रैक्टिस कीजिए। कब? जब आप खाली टाइम में रहें, जब आप पढ़ने का मन करे, तो उस टाइम में आप इस हिसाब को रिपीट कीजिए, बनाइए, देखिए। आपको ये नवोदय विद्यालय के परीक्षा, प्रवेश परीक्षा दे रहे हो, चाहे नेतरहाट की प्रवेश परीक्षा दे रहे हो, तो उसमें से ये क्वेश्चन अधिकतर पूछा जाता है। या तो आप सिक्स क्लास में है या सेवन क्लास में, ये आपका मैथमेटिक्स का ये हिसाब हर एक बुक में दिया हुआ है। तो आपसे मेरा रिक्वेस्ट है कि इसे आप अपना कॉपी में उतारें और प्रैक्टिस करें और देखें कि क्या आपके लिए उपयोगी था या उपयोगी नहीं था। अगर आपको इस तरह और video चाहिए तो हमें कमेंट अवश्य करेंगे, क्योंकि मैं आप ही के फरमाइश पर video अपलोड करते हैं। तो अगर आप जो भी कमी हो, जिस चीज़ की आवश्यकता हो, तो हमें तुरंत कमेंट करें, मैं आपका कमेंट का रिप्लाई अवश्य दूंगा। अगर आप सुगम कार्य पुस्तिका आपका अधूरा पड़ा हुआ है तो मेरे playlist AtoZ study point में आप जाएंगे और उसे देखिए, और जब आप वहाँ जाके देखेंगे तो सारी प्लेलिस्ट बना दिया गया है, हर एक सब्जेक्ट का बना दिए हैं, आप देखिए। और सिक्स सेवन का जो गणित का हम अध्ययन कर रहे हैं, आप उसे प्रैक्टिस करते रहें। जब तक प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो गणित आप सीख नहीं पाएंगे। इसलिए गणित आपको सीखना है तो प्रैक्टिस को जारी रखिए। बच्चों, आप मेरे video को अंत तक देखें, आपको बहुत बहुत धन्यवाद। आप पढ़ते रहें, खुशी मनाएं एवं परीक्षा में सफल होइए, यही मेरी कामना है। Thank you for watching my video.
Thank you for watching my video. If you are new to this channel, then subscribe and press the bell icon, get more videos.